हमारे पास मेरे मोबाइल में आंध्र प्रदेश से लेकर कोलकाता से ऐसी ऐसी तस्वीर आई है कि आप उसके बारे में पूछिए मत। यह बात tejashwi yadav के मामा sadhu yadav बोल रहे हैं। वे एक प्रकार से चेतावनी देते हुए कह रहे हैं कि समय आने दीजिए, सबके बारे में बताऊंगा। lalu prasad yadav की बेटी रोहिणी आचार्य, जो Twitter पर काफी ज्यादा एक्टिव रहती हैं, उन्होंने अपने मामा sadhu yadav को कंस कहकर बुलाया। तो sadhu yadav ने बदले में tejashwi yadav पर हमला करते हुए कहा कि रोहिणी आचार्य के बच्चों का मामा भी कंस ही होगा। रोहिणी आचार्य जो tejashwi yadav की बहन है, उनके बेटे के मामा tejashwi yadav ही होंगे और इस प्रकार से sadhu yadav tejashwi yadav को भी कंस की संज्ञा दे रहे हैं। वे लगातार lalu prasad yadav के बेटे मतलब कि TejPratap yadav और tejashwi yadav के अवैध रिश्तों के बारे में बोल रहे हैं। वे तो यहां तक कहते हैं कि मुख्यमंत्री से लेकर तमाम सरकारी अधिकारियों के पास इस बात की जानकारी है कि TejPratap yadav का अवैध संबंध किससे था। sadhu yadav जब से अनाप शनाप बोल रहे हैं तब से लगातार राष्ट्रीय जनता दल के नेता उन पर हमला बोल रहे हैं और इस बात पर sadhu yadav चेतावनी दे रहे हैं कि यह परिवार का मामला है और परिवार के मामले में पार्टी का कोई भी प्रवक्ता कुछ ना बोले, मतलब कि वो इस मामले से दूर रहे। एक तरफ वे कह रहे हैं कि पारिवारिक मामला है, लेकिन दूसरी तरफ sadhu yadav खुद मीडिया के सामने उसी परिवार के बारे में अनाप शनाप बात भी बोल रहे हैं। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। sadhu yadav ने अब तक क्या कुछ कहा है उसके बारे में आपने उनका इंटरव्यू भी देखा होगा, लेकिन अब sadhu yadav इस बात का दावा कर रहे हैं कि उनके पास कोलकाता से लेकर आंध्र प्रदेश तक से ऐसी ऐसी तस्वीरें आई हैं जिनके बारे में बात भी नहीं किया जा सकता। वे कहते हैं कि तस्वीर ऐसी है कि इसके बारे में पूछिए ही मत। आगे वे इस बात का भी दावा करते हैं कि जब सही समय आएगा तब हम खुद इसके बारे में बताएंगे। sadhu yadav अपनी बहन राबड़ी देवी को लेकर भी अपमानजनक टिप्पणी कर रहे हैं और उनका तो यहां तक कहना है कि राबड़ी देवी यादव नहीं बल्कि राजपूत हैं। sadhu yadav ने जब यह बात बोली तब से इस चीज को लेकर एक अलग चर्चा चल रही है, लेकिन अगर आप भी सोचेंगे तो यह बयान अपने आप में शर्मनाक है। अपनी बहन के बारे में sadhu yadav खुद अनाप शनाप टिप्पणी कर रहे हैं। जब रोहिणी आचार्य ने अपने मामा पर सवाल उठाया और उनको कंस बता दिया तो sadhu yadav ने लगे हाथ कह दिया कि तुम्हारे बच्चों का मामा भी कंस ही होगा। राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता शक्ति यादव ने जब sadhu yadav को जवाब देना चाहा या फिर कह लीजिए कि उन पर हमला बोला, तब sadhu yadav ने पूरी घटना को या फिर कह लीजिए कि इस पूरे झगड़े को अपने परिवार का झगड़ा बता दिया। सबसे बुरी बात यह है कि वे अपनी बहन राबड़ी देवी पर एक प्रकार का लांछन लगा रहे हैं और अब तो वे इस प्रकार के दावे भी कर रहे हैं कि उनके पास कोलकाता और आंध्र से तस्वीरें आई हैं और उन तस्वीरों में क्या है इस पर वे कहते हैं कि उसके बारे में बताया भी नहीं जा सकता है। हालांकि यह तस्वीर किसकी हो सकती है इसके संबंध में कयास लगाया जा रहा है कि अगर उनके पास वाकई में कुछ ऐसी तस्वीर होगी तो वह TejPratap yadav व tejashwi yadav से ही जुड़ी हुई होंगी, या फिर sadhu yadav सिर्फ अपने बड़बोलेपन के कारण यह सब कुछ बोले जा रहे हैं। उन्होंने चेतावनी देते हुए कहा कि अभी भी वक्त है, वक्त पर सुधर जाओ।
कुल और खानदान में किसी प्रकार का कोई दाग मत लगाओ। अब चूंकि साधु यादव के द्वारा दिए जा रहे बयान पर राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ता विरोध जता रहे हैं, तो साधु यादव उनसे सवाल पूछ रहे हैं कि अपने कुल और खानदान को बचाना किसी प्रकार का कोई गुनाह है क्या? आगे साधु यादव कहते हैं कि अगर अपने खानदान को बचाना किसी प्रकार का कोई गुनाह है तो वे पार्टी के मैनिफेस्टो में लिख दें कि जाति में शादी नहीं होनी चाहिए। साधु यादव कहते हैं कि जाति में शादी ना करके लिख दिया जाए कि जमात में शादी होनी चाहिए। ये बात वो राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalu prasad yadav से कह रहे हैं। साधु यादव की पूरी नाराजगी tejashwi yadav की शादी के बाद से सामने आई है और वे कह रहे हैं कि अगर शादी करनी थी तो वे यादव लड़की से करते, लेकिन उन्होंने तो यादव को छोड़ ही दीजिए, हिंदू तक से भी शादी नहीं किया। उन्होंने tejashwi yadav और TejPratap yadav को कहा कि इतना नीचे मत गिरो कि फिर ऊपर उठ ना पाओ। हालांकि अब कहा जा रहा है कि sadhu yadav थोड़े शांत हो रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ TejPratap yadav ने भी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि पटना आ रहे हैं तो गर्दा उड़ा देंगे। रोहिणी आचार्य ने भी अपने मामा पर सवाल किया तो मामा ने रोहिणी आचार्य के बच्चों के मामा को कंस करार दे दिया। मतलब कि उन्होंने tejashwi yadav और TejPratap yadav पर सवाल उठाया। फिलहाल मीडिया में sadhu yadav की जमकर चर्चा हो रही है और sadhu yadav खुद को असली यादव सिद्ध करने में लगे हुए हैं। lalu prasad yadav को लेकर भी वे तमाम तरह के अपमानजनक टिप्पणियां कर चुके हैं। बाकी अब आगे देखते रहिए कहां तक और कब तक यह सब कुछ चलता रहता है। आगे अगर कुछ नई जानकारी आएगी, कुछ नया अपडेट आएगा तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा और अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा Youtube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हों प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।